खबर उत्तर प्रदेश के लखनऊ से है। आगामी लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर निर्वाचन आयोग तैयारियों में लगा हुआ है। आज मतदाता पुनः निरीक्षण का काम चुनाव आयोग में पूरा कर लिया है और अपनी सूची जारी की है। उत्तर प्रदेश में कुल एक लाख बासठ हजार बारह मतदेय स्थल हैं। प्रदेश में कुल मतदाताओं की संख्या पंद्रह करोड़ तीन लाख उनतालीस हजार आठ सौ आठ सौ उन्यासी थी। तेईस जनवरी को प्रकाशित सूची के आधार पर प्रदेश में अब कुल मतदाताओं की संख्या पंद्रह करोड़ उनतीस लाख चौबीस हजार बासठ हो गई है। सूची में अब कुल पचास सूची में अब कुल सत्तावन लाख से अधिक मतदाता शामिल हुए, जिसमें पुरुषों की संख्या पच्चीस लाख सतहत्तर हजार नौ सौ सड़सठ, महिलाओं की संख्या इकतीस लाख चौबीस हजार नौ सौ एक एवं तृतीय लिंग चार सौ छत्तीस मतदाता जुड़े हैं। इस साल 18 से 19 साल के वर्ग के पंद्रह दशमलव सत्तावन लाख मतदाताओं के नाम जुड़े हैं। फिलहाल प्रदेश में अब 18 से 19 साल के बीस दशमलव इकतालीस मतदाता हैं। मतदाता सूची की शुद्धता सुनिश्चित करने के संदर्भ में इस पुनरीक्षण अवधि में कुल इकतीस दशमलव उन्नीस लाख मतदाताओं के नाम विभिन्न श्रेणियों के विलोपित किए गए हैं, जिसमें से आयोग के निर्देशन में विलोपित संबंधित कार्यवाहियों के परिणाम स्वरूप दस दशमलव पचास लाख मृतक श्रेणी, चौदह दशमलव चौदह लाख शिफ्टेड श्रेणी तथा छह दशमलव इक्कीस लाख रिपीटेड श्रेणी में विलोपित किए गए। अंतिम प्रकाशित मतदाता सूची समस्त मतदेय स्थलों पर एक सप्ताह तक जन सामान्य के लिए प्रदर्शित की जाएगी। उक्त के अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी की वेबसाइट पर भी मतदाता सूची उपलब्ध होगी, जिसके माध्यम से मतदाता अपना नाम देख सकते हैं तथा टोल फ्री नंबर 1950 पर फोन करके तथा वोटर हेल्पलाइन ऐप वीएचए के माध्यम से भी अपने नाम की जानकारी कर सकते हैं।
समझा है। 25 जनवरी से जो हमारा नेशनल वोटर डे है, दो दिन बाद, उसमें संपूर्ण उत्तर प्रदेश में दो सौ छियालीस, टू फोर्टी सिक्स मोबाइल प्रदर्शन वैन हमारी चलेंगी, जिनमें हमारी ईवीएम रहेंगी और इनको पूरे असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज में एक प्रोग्राम पहले से तय करके उसको पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ शेयर करके हम चलाएंगे, ताकि गांव में, कस्बों में, जगह-जगह जो हमारे वोटर्स नए हैं उनको हम ईवीएम के बारे में बता सकें, जानकारी हो सके कैसे इसको वोट डालेंगे।
सर, इस नई वोटर लिस्ट में मेल।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।